जय हिंद बच्चों, आज हम लोग बात करेंगे भारतीय रसायन विज्ञान के जनक आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय जी के बारे में। आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय जी का जन्म 2 अगस्त 1861 को हुआ था और इनका निधन 16 जून 1944 को हुआ। आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय जी को father of indian chemistry या भारतीय रसायन विज्ञान के जनक के रूप में जाना जाता है। इन्हें भारत की पहली फार्मास्यूटिकल कंपनी बंगाल केमिकल एवं फार्मास्यूटिकल्स के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। यह दवा एवं रसायन बनाने वाली पहली भारतीय कंपनी थी। राय जी ने दो खंडों में हिंदू रसायन विज्ञान का इतिहास लिखा। उनकी इस प्रसिद्ध कृति का नाम the history of Hindu chemistry है। अठारह सौ छियानवे में उन्होंने मर्क्यूरस नाइट्राइट की खोज की, जिससे उन्हें अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिली। श्री राय जी के द्वारा दूसरी महत्वपूर्ण खोज थी शुद्ध रूप से अमोनियम नाइट्राइट का संश्लेषण। आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय जी केवल वैज्ञानिक ही नहीं थे, वो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भी थे। आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय जी के मन में आज़ादी की लौ हमेशा जलती रहती थी। उन्होंने देश की आज़ादी को हमेशा विज्ञान से ऊपर रखा। उनका मानना था कि विज्ञान मानव जगत की सेवा के लिए है और इसकी राह राजनीतिक स्वतंत्रता से होकर जाती है, वरना विज्ञान का फायदा देशवासियों को न मिलकर उन पर राज करने वालों को मिलेगा। वह अपने छात्रों से अक्सर कहते थे कि विज्ञान प्रतीक्षा कर सकता है, लेकिन स्वराज नहीं। सादा जीवन उच्च विचार वाले उनके बहुआयामी व्यक्तित्व से प्रभावित होकर महात्मा गांधी जी ने कहा था, शुद्ध भारतीय परिधान पहने हुए इस सरल व्यक्ति को देखकर विश्वास ही नहीं होता कि वह एक महान वैज्ञानिक हो सकता है। आज 2 अगस्त आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय जी के जन्म दिवस के अवसर पर उनको भावभीनी श्रद्धांजलि। आप सभी आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय जी के बारे में जानें और लोगों को भी इनके बारे में बताएं, ताकि वो गौरवान्वित हों कि हमारे देश में ऐसे भारतीय महान वैज्ञानिक ने जन्म लिया।